हेलो फ्रेंड्स, आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है matrubhoomi. ये मूवी 2003 में रिलीज हुई थी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें गांव का सीन देखते हैं। वहां हमें एक औरत दिखाई देती है जिसकी डिलीवरी होने वाली थी, लेकिन उसे एक बेटी हो जाती है। इसके बाद उस औरत का पति उस बच्चे को दूध में डुबाकर भगवान को अर्पित कर देता है, क्योंकि उस टाइम पर लड़की का पैदा होना अपशगुन माना जाता था और गाँव में सब लोग लड़का ही चाहते थे। इसके बाद हमें दूसरा गांव दिखाया जाता है जहां पर परिवार में Ramcharan उसके पांच बेटे होते हैं, लेकिन किसी भी बेटे की शादी नहीं हुई थी क्योंकि वहां लड़की पैदा होते ही मार दी जाती थी। ये लोग घर के काम के लिए रघु नाम के एक लड़के को रखते हैं। रघु नीची जाति का था। बड़ा बेटा Ramcharan से कहता है कि वह जल्दी से उसकी शादी कर ले क्योंकि उसकी उम्र निकल रही है। Ramcharan कहता है वो उसके लिए लड़की ढूंढ रहा है, लेकिन इस गांव में और आसपास के किसी भी गांव में कोई भी लड़की नहीं है। ये सुनकर राकेश और उसके भाई वहां से गुस्से में चले जाते हैं, लेकिन एक बेटा सूरज वहीं बैठा रहता है। फिर गांव के सब लोग एक घर में टीवी देखने जाते हैं। वो घर उनका थिएटर था जहां ये सब मर्द अश्लील वीडियोस देखते हैं। वो वीडियोस देखकर बुढ़े लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि वो सब कुंवारे थे। फिल्म देखते देखते राकेश का हवस जाग जाता है और वो बाहर निकलकर एक जानवर के साथ अपनी प्यास बुझाता है। Ramcharan गांव के एक पंडित को बुलाकर कहता है वो उसके बेटों के लिए कहीं से भी लड़की का इंतजाम करे और वो इसके लिए लाखों रुपए देने को भी तैयार है। ये सुनते ही पंडित अपने काम में लग जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि राकेश एक टीचर है। तभी एक और टीचर जिसका नाम पप्पू है उसके पास आता है और कहता है उसकी शादी होने वाली है और उन सबको उसकी शादी में आना होगा। ये सुन के राकेश को बहुत गुस्सा आता है और वो इस बात का गुस्सा एक बच्चे पर निकालता है। शादी का दिन आता है और हम देखते हैं पप्पू का पिता लड़की के बाप को दो लाख रुपए और दो गायें देता है। दोनों फेरों के लिए खड़े होते हैं। फेरे लेते समय पंडित दुल्हन का पजामा खींच लेता है और सबको ये पता चलता है कि वो दुल्हन लड़की नहीं लड़का होता है। वहाँ लोग पैसों के लिए धोखे से लड़कों को लड़की बनाकर शादी करवा लेते हैं। एक दिन पंडित किसी काम की वजह से दूसरे गांव में जाता है और रात होने की वजह से वहीं रुक जाता है। सुबह जब वो शौच करने के लिए नदी किनारे जाता है तो उसे किसी लड़की के गाने की आवाज़ आती है। पंडित उस आवाज़ का पीछा करता है और वो एक सुंदर सी लड़की होती है। पंडित को देखते ही वो लड़की अपने घर भाग जाती है। पंडित भी उसका पीछा करते हुए उसके घर पहुंच जाता है। वहां वो लड़की के पिता प्रताप से मिलता है। प्रताप बताता है कि अगर गांव वालों को भी इसके पैदा होने का पता चलता तो वो इसे बचपन में ही मार देते, इसलिए वो गांव से दूर एक छोटे से घर में रहते हैं। पंडित उसे Ramcharan के बड़े बेटे राकेश से अपनी बेटी की शादी की बात करता है और साथ ही उसे एक लाख रुपए दे देता है। प्रताप शादी के लिए मान जाता है। पंडित बागा बागा Ramcharan के घर आता है और उसे बताता है कि राकेश के लिए एक लड़की मिल गई है। फिर Ramcharan और सूरज राकेश की फ़ोटो लेके प्रताप के घर जाते हैं, लेकिन फ़ोटो देखकर प्रताप कहता है कि वो अपनी बेटी की शादी राकेश से नहीं सूरज से करवाना चाहता है।
क्योंकि सूरज देखने में राकेश से अच्छा था। ये सुनकर वो लोग उनके घर से निकल जाते हैं, लेकिन रास्ते में Ramcharan कुछ सोचता है और गाड़ी फिर से प्रताप के घर ले जाने को कहता है। वो प्रताप को पाँच लाख रुपए और पाँच गायें देता है और बदले में कल्कि की शादी अपने पांचों बेटों से करवाता है। पांचों बेटों की शादी कल्कि से हो जाती है और ये सब लोग शादी के बाद जब घर आते हैं तो राकेश बोलता है, कल्कि के साथ सुहागरात सबसे पहले वही मनाएगा क्योंकि वो बड़ा भाई है। ये सुनकर Ramcharan उनसे कहता है, हरामखोरो, तुम लोगों ने एक बार भी अपने बाप के बारे में नहीं सोचा। तुम्हारी माँ के मरने के बाद मैंने अपनी ज़िंदगी कैसे काटी ये मुझे ही पता है, इसलिए कल्कि के पास सबसे पहले मैं ही जाऊँगा। इसके बाद सब बेटों की सहमति से Ramcharan कल्कि के पास जाता है और उसके साथ सुहागरात मनाता है। इसके बाद सभी भाई एक एक रात कल्कि के साथ सुहागरात मनाते हैं। Ramcharan और उसके बेटे अपनी हवस मिटाने के लिए ही कल्कि के पास जाते हैं। फिर जब सूरज की बारी आती है वो कल्कि के पास जाता है, लेकिन वो उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करता। वो दोनों पूरी रात सिर्फ बातें करते हैं। सूरज घर के कामों में भी कल्कि की हेल्प करता था। सूरज के ऐसे नेचर की वजह से कल्कि को उससे प्यार हो जाता है। इसके बाद कल्कि अब अपने ससुर और बाकी पतियों को अपने पास आने से रोकती थी, जिसकी वजह से Ramcharan और उसके चारों बेटों को सूरज से जलन होने लगती है। अपनी हवस मिटाने के लिए ये लोग सूरज को मारने का प्लान बनाते हैं और एक दिन सूरज की डेड बॉडी नदी में तैरते हुए मिलती है। कल्कि अब अकेली पड़ गई थी। इसके बाद Ramcharan और उसके बेटे कल्कि के साथ दिन में कई बार ज़बरदस्ती करते। एक दिन कल्कि रघु के हाथों अपने पिता के लिए एक चिट्ठी भेजती है, जिसके अगले दिन प्रताप कल्कि के ससुराल आता है। वहाँ Ramcharan प्रताप को एक और लाख देता है क्योंकि वो भी अब कल्कि के साथ सो रहा था। प्रताप कल्कि को बिना अपने साथ लिए वहाँ से चला जाता है। प्रताप के जाने के बाद राकेश और उसके भाई कल्कि को बहुत मारते हैं। वो कल्कि से कहते हैं, तुम्हारी चिट्ठी की वजह से तुम्हारा बाप यहाँ आया और हमें उसे एक और लाख देना पड़ा। रात को कल्कि रघु से कहती है वो उसे वहाँ से आज़ाद होने में कल्कि की हेल्प करे। अगले दिन कल्कि और रघु घर से भाग जाते हैं, लेकिन रास्ते में ही राकेश और उसके भाई उन दोनों को पकड़ लेते हैं और वो रघु को बहुत मारते हैं और कल्कि को घर ले जाते हैं और उसे तबेले में बंद कर देते हैं। रघु के चाचा को पता होता है कि Ramcharan और उसके बेटों ने ही रघु को मारा है, इसलिए वो बदला लेने के लिए Ramcharan के घर आता है। वहाँ रघु का चाचा कल्कि को बंधा हुआ देखता है तो वो कल्कि को कहता है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। इसके बाद वो भी कल्कि के साथ ज़बरदस्ती करता है। इसके बाद वो अपनी बिरादरी के लोगों को भड़काता है और कहता है, ऊंची जाति वालों ने उनके बच्चों को मार डाला। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं, कल्कि प्रेग्नेंट हो जाती है। इसके बाद Ramcharan फिर से उसे अपने घर के अंदर रख लेता है। वहाँ सब कंफ्यूज होते हैं कि इस बच्चे का बाप कौन है। Ramcharan कहता है कि सबसे पहले वही कल्कि के साथ सोया था, इसलिए इस बच्चे का बाप वही है। कल्कि के प्रेगनेंसी का जब रघु के चाचा को पता चलता है तो वो अफवाह फैला देता है कि कल्कि के बच्चे का बाप रघु का भाई है, क्योंकि वो कल्कि को अपने पास रखना चाहता था। इसके बाद वो अपने बिरादरी वालों के साथ मिलकर Ramcharan के घर जाता है, लेकिन गुस्से में Ramcharan और उसके बेटे उन पर फायरिंग करने लगते हैं, जिसमें रघु का भाई मारा जाता है। बाकी लोग वहां से भाग जाते हैं। राकेश और उसके भाई भी उनके पीछे भागते हैं।
जैसे ही वो उनके गांव में पहुंच जाते हैं, सब गांव वाले लाठी लेके राकेश और उसके भाइयों को मारने के लिए उनके पीछे भागते हैं। वहां घर पर Ramcharan कालकी को जलाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उनका नया नौकर Ramcharan को पीछे से चाकू मार देता है। वहीं गांव वालों की लड़ाई में Ramcharan, उसके भाई और रघु का चाचा सब मारे जाते हैं। घर पर कालकी एक बेटी को जन्म देती है, लेकिन वो दुखी होने के बजाय खुश होती है। यहाँ ये मूवी का दी एंड हो जाता है। ये मूवी समाज की हैवानियत का एक चेहरा दिखाती है, जहाँ किसी को अपने घर बेटी नहीं चाहिए, लेकिन बिस्तर गर्म करने के लिए एक औरत चाहिए।